नमस्कार निक्स नाइन लाइफ देख रही है आप और मैं हूँ आपके साथ प्रग्या सिंग बहुत-बहुत स्वागत है आपका हमारे आज के इस खास वीडियो में आज के इस वीडियो में एक बार फूर से बात करेंगे फिल्म इंडस्ट्री में रोमांस किंग कही जाने वाले आक्टर और बॉली वुड के बादशा शारुक खान के अगर बात करें तो अपनी आक्टिंग के दम पर ऐसी पहचान बना चुके हैं कि ना सिर्फ बॉली वुड इंडस्ट्री में बलकि हॉली वुड इंडस्ट्री में भी शारुक खान की अच्छी खासी फैन फॉलॉइंग है बात करें अगर इंडियन आक्टर के तौर पर तो शारुक खान की सबसे ज्यादा फैन फॉलॉइंग मानी जाती है वर्ल्ड वाइड लेकिन शारुक खान की हमने देखा कि पिछले काफी समय से शारुक खान की फिल्म कोई भी हिट नहीं हो रही थी लेकिन आखिरकार एक लंबे इंतजार के बाद शारुक खान के लिए साल 2023 काफी जादा अच्छा साबित हुआ 25 जनवरी को उनकी फिल्म पठान रिलीज हुई और पठान ने कई पुरानी फिल्मों के रिकॉर्ड तोड़ दिये पठान की जो कमाई है वो भी लगातार अभी भी बरकरार है लेकिन इस बीच शारुक खान के परिवार पर मुसीबतों का पहार तोट चुका है यहां पर बात हो रही है शारुक खान की पतनी गौरी खान की दरसल आपको बता दे कि लखनौ के एक सक्ष ने शारुक खान की पतनी गौरी खान के खिलाफ आई पी सी की धारा 409 के तहत केस सतर्च कराया है इस केस में गौरी खान पर जो आरोप लगाया है वो लगाया है उनकी एक कमपनी को लेकर दरसल इस सक्ष का दावा है कि मुंबई में उन्होंने एक कमपनी में फ्लैट खरीदा था इसके पैसे भी दे दिये लेकिन फ्लैट नहीं मिला और गौरी खान का इस कमपनी से आखिरकार क्या कनेक्शन है तो आपको बता दे कि जो इस कमपनी से फ्लैट यहाँ पर इस सक्ष नहीं खरीदा था उस कमपनी की ब्रैंड अबैसेडर है गौरी खान के खिलाफ एफ आयर दर्ज हो चुकि है और जब उसे ये खबर सामनी आई ह हर जगा पर संसनी मत चुकि अगर बात करें शारुक खान की तो इस से पहले शारुक खान की इमेज काफी ज्यादा रियून हुई थी जब उनके बेटे आरियन खान का नाम ड्रॉक्स के इसमें आया था उस दोरान हमने देखा कि शारुक खान को फिल्म इंडस्ट्री में प काफी ज़्यादा रियून हो गई थी और अब ऐसे में उनके पतनी का इतने बड़े स्कैम में नाम आना उनकी पतनी के खिलाफ फायार दर्च हो जाना कहीं न कहीं शारुक खान की मुश्किले बढ़ा सकता हैं आपको बता दे साल 2023 में शारुक खान की और भी तेन बिग तरफ से कोई स्टेटमेंट सामने आए हैं लेकिन ये एक काउंट्रवर्सी कहीं न कहीं आने वाले वक्त में एक बार फिर से शारुक खान को वो बुरा वक्त दिखा सकती है जो उन्होंने साल 2021 और 22 के बीच में फेस किया था फिलाल के लिए इस खास खबर पर इतना ही